कुछ बच्चों का कहना है सर क्वेश्चन नंबर एट में डाउट है, एक बच्चे का डाउट भी आया था कि सर रेजिडेंशियल इनकम कुछ कह रहे थे, एक बच्चे का डाउट था, WHATS APP किया हुआ था, जो नंबर दिया हुआ है मैंने डाउट सेशन के लिए, उनका डाउट मैं अभी लास्ट में जरूर पूछूँगा, आप लास्ट तक देखिएगा। कुछ बच्चे कह रहे हैं एट क्वेश्चन में डाउट है, कोई नहीं, एट क्वेश्चन में सॉल्व करवा दूं। कोशिश ये है कि मैं एक टॉपिक कर लूं, एक अच्छे से टॉपिक हमें ये समझ में आ जाए ताकि चैप्टर एंडिंग की तरफ चला जाए, फिर एक क्वेश्चन डाउट में कोई बात नहीं, वो डाउट ले लेंगे हम, ठीक है। तो टॉपिक है हमारा, मैंने कहा था इनकम को कैलकुलेशन करने के लिए कंप्यूटेशन वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। कैलकुलेशन मैं लिख रहा हूं लेकिन कंप्यूटेशन वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। Calculation income of, sir syllabus में ना इंडिविजुअल का ही इनकम की कंप्यूटेशन की बात की जाएगी, इसलिए हम इसी का सीखेंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट सर, इस चैप्टर का वेटेज एक बार अगर मैं बताऊं आपको, इस चैप्टर का अगर मैं वेटेज बताऊं ना, तो नॉर्मली इस चैप्टर में से क्वेश्चन पूछा जाना तय है, कंफर्म है कि इस चैप्टर में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरी बात, एक चीज और बता दूं सर, कई बार इस चैप्टर में से 20 से 25 नंबर का भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो हम इस चैप्टर को, वैसे तो हर चैप्टर हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि ये चैप्टर होगा, तो हम इसको भी अच्छे से सीखेंगे। अभी तक क्या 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 कर लिया हम फटाफट से क्विकली देख लेते हैं। हमने देखा इंडिविजुअल का residential status, उसके अंदर दो प्रकार के देखना होता था, बेसिक कंडीशन और additional condition. Sir basic condition के अंदर देखना पड़ता था, दो बेसिक कंडीशन था, 182 दिन और 60 और 365 दिन। एडिशनल कंडीशन में दो बार रेजिडेंट होना है, 730 दिन पिछले 7 सालों में। इसके बाद सर बेसिक कंडीशन के कुछ एक्सेप्शन थे, आपका अगर एम्प्लॉयमेंट के लिए बाहर जाते हो, अगर आप इंडियन शिप पे क्रू, क्रू मेंबर की तरीके से काम करते हो, अगर आप इंडियन ओरिजिन नहीं हो। इंडियन ओरिजिन के केस में हमारा एक एक्सेप्शन भी आता था, अगर आपकी 15 लाख रुपए से इंडियन इनकम ज्यादा है तो वहां पे 120 दिन वाला केस एप्लीकेबल होगा। इन केस आपका residential status किसी भी भारत और किसी अदर कंट्री में भी कोई प्रूफ नहीं कर पाता कि आप वहां के रेजिडेंट हो, लेकिन अगर आपकी इनकम 15 लाख रुपए से ऊपर है तो आपको इंडिया के अंदर रेजिडेंट मान लिया जाएगा और उसके ऊपर लगेगा कौन सी इनकम, इंडिया की इनकम। इसके बाद सर हमने देखा था huf. huf के अंदर बेसिक कंडीशन वाला कोई पार्ट नहीं है। huf के अंदर बेसिक कंडीशन के जगह पे बोला गया कि आपका जो भी डिसीजन है वो या तो कंट्रोल एक डिसीजन या सारे डिसीजन अगर इंडिया में होते हैं तो आप रेजिडेंट माने जाओगे। एडिशनल कंडीशन के लिए बोला गया कि huf का चेक नहीं होगा, सिर्फ किसका चेक होगा, कर्ता का, और कर्ता का वही एडिशनल कंडीशन है जो कि हमारा किसमें था, इंडिविजुअल। अब मुद्दे की बात करते हैं सर, हमने एक व्यक्ति को तीन स्टेटस दिया है, आपने एक व्यक्ति को तीन स्टेटस दिया है नॉर्मली, एक था हमारा आर ओ आर, एक था आपका एन ओ आर और एक एन आर। यही हमने तीन स्टेटस अभी किसी को भी मैंने तीन स्टेटस दिए हैं अभी तक। सर आर ओ आर बनने के लिए जो कंडीशन था, एन ओ आर बनने के लिए कंडीशन था, ये चीजें हम सीख चुके हैं पहले की वीडियो में। जो बच्चे नए जुड़े हैं तो उन बच्चों को कहूँगा वो लास्ट की क्लासेस जरूर देखें, क्योंकि income tax बीच में से देखने से थोड़ा दिक्कत हो सकता है आपको, और इनफैक्ट होता ही है। इसके लिए था सर एक आपको कोई भी बेसिक कंडीशन कंप्लीट करिए, प्लस आपको दोनों एडिशनल कंडीशन कंप्लीट करना पड़ेगा, दोनों बोथ। इसके लिए था सर आपको क्या था, वन बेसिक कंडीशन कंप्लीट करिए और प्लस कोई भी एडिशनल कंडीशन या तो कंप्लीट ना भी करें तब भी चलेगा, और एक भी कर देते हैं तो ना करने के बराबर ही रहेगा, आप एनओआर बन जाएँगे। इसके लिए था सर आपको कोई भी जीरो बेसिक कंडीशन कंप्लीट करिए और आपका स्टेटस बन जाएगा हमारा एनआर। मुद्दे की बात है, एक पर्सन है कोई भी, मान लो बड़े सिंपल से समझना, एक कोई भी व्यक्ति है, इसका स्टेटस कुछ भी हो सकता है, इसका स्टेटस आरओआर भी हो सकता है, इसका स्टेटस एनओआर भी हो सकता है, इसका स्टेटस एनआर भी हो सकता है। और इसके इनकम की बात करें तो बहुत जगह से ये इनकम भी कमा सकता है, बहुत जगह से मतलब है हो सकते हैं। मे बी पॉसिबल है इसके इनकम की अगर हम बात करें तो इसका इनकम क्या हो सकता है सर, इनकम इसका सैलरी से हो सकता है। सर इसका इनकम कहाँ से हो सकता है सर, इनका इसका हाउस प्रॉपर्टी, कैपिटल गेन, बहुत जगह से। अगर इसका स्टेटस ये है तो इसकी टोटल इनकम कैसे काउंट करेंगे? अगर इसका स्टेटस ये है तो टोटल इनकम कैसे काउंट करेंगे? अगर इसका स्टेटस ये है तो टोटल इनकम कैसे काउंट करेंगे? सिंपल सी बात है, अगर एनआर है तो इसका मतलब वो इंडिया में बहुत कम रह रहा है, तो उसकी इनकम फॉरेनर होगी, फॉरेन से भी पैसे कमा रहे हैं। क्या उसके फॉरेन वाले इनकम पे इंडिया में टैक्सेबल होगा या नहीं होगा? ये सारी बातें हम सीखेंगे। सेम इसकी मैं बात करूँ तो इसकी कुछ इनकम इंडिया से भी हो सकती है, कुछ इनकम फॉरेन से। तो क्या इंडिया वाले इनकम पे पार्ट पे टैक्स लगाएँगे, क्या फॉरेन वाले इनकम को पार्ट पे टैक्स लगाएँगे, ये देखेंगे हम। आरओआर के मैक्सिमम पार्ट का इंडिया में मान के चल रहा हूँ कि इंडिया से हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है, कुछ इनकम ये फॉरेन से भी आ सकता है। तो क्या इसके अंदर मैं बात करूँ कि इंडिया में कितने इनकम पे टैक्सेबल होगा, किस किस पार्ट पे, तो हम वही देखेंगे इसके अंदर। तो किसी भी पर्सन की मैं अगर इनकम की बात करूँ, बहुत सिंपल सी बात है, तो हम क्या सीखने वाले हैं कि हम टोटल इनकम कैसे निकालेंगे किसी भी व्यक्ति का। तो अगर मैं बात करता हूँ किसी भी व्यक्ति का टोटल इनकम का, तो सिंपल देखिए, आपके किसी व्यक्ति के इनकम की हम बात करें तो हो सकता है may be possible income from क्या हो, सैलरी। दूसरे पॉसिबिलिटी की हम बात करें तो इनकम क्या हो सकता है? Income from other source. Other source भी आपने सभी ने, सभी को मैंने बताया था कि अदर सोर्स से इनकम हो सकता है। दूसरा, तीसरी मैं बात करूँ इनकम कहाँ से हो सकता है? House property. चौथी मैं बात करूँ इनकम कहाँ से हो सकता है? और पांचवा जो कि आपको पता है कि इनकम कहाँ से हो सकता है। किसी भी व्यक्ति की मैं बात करूँ, इंडिविजुअल की बात करूँ, तो उससे यह अधिकार नहीं छीना जा सकता कि वो इतने जगह से इनकम कमाएगा। पहली तो बात, कोई व्यक्ति पाँच जगह से इनकम हमारा कमा सकता है। इनकम फ्रॉम सैलरी, सैलरी का मतलब नौकरी करेगा। मान लेते हैं आप जॉब कर रहे हो, सुबह मॉर्निंग में जॉब कर रहे हो, इवनिंग में कभी भी जॉब कर रहे हो, आप जॉब कर रहे हो, आपका इनकम है। अब जॉब का मतलब भारत से मतलब नहीं है, फॉरेन से भी हो सकता है। अब मैं एक चीज आपको बताऊँ, हैरानी करेगा, कई बार हम क्या करते हैं, कुछ इंडिया में कंपनी है जो कि फॉरेन की अकाउंटिंग करते हैं। मैं अकाउंटिंग से बात कर रहा हूँ, यहाँ की अकाउंटिंग नहीं, बाहर की अकाउंटिंग। एक्सेंचर कंपनी है, कुछ कंपनी ऐसे हैं, या कुछ लोग ऐसे करते हैं जो कि फ्रीलांसिंग या एडवर्टीजमेंट एजेंसी से बाहर के लोगों से कांटेक्ट करते हैं, वहाँ पे लेबर महँगा है, ऑनलाइन यहाँ से काम करके वो उनको प्रोवाइड करते हैं और सैलरी वहाँ से आता है। तो वो जॉब इंडिया में कर जरूर रहा है, लेकिन कर किसी और के लिए रहा है। तो अगर मैं सैलरी इनकम की बात करूँ तो सर सैलरी इनकम किस कहाँ पे होनी चाहिए? कहीं भी हो सकता है, सैलरी इनकम इंडिया में भी हो सकता है और इंडिया के। सर दूसरी इनकम बात करें हाउस प्रॉपर्टी, आपका प्रॉपर्टी इंडिया में भी हो सकता है और इंडिया के बाहर भी हो सकता है, वहाँ से इनकम कमाया जा सकता है। इनकम फ्रॉम हम others, income from capital gain की बात करें, कैपिटल गेन में क्या है सर, किसी एसेट्स को, इसके अंदर क्या होता है सर, एसेट्स को आप सोल्ड करके जब पैसा कमाते हो तो इसके अंदर चला जाता है। तो अगेन ये इंडिया का भी हो सकता है और इंडिया के बाहर। इंडिया के बाहर का मतलब नेपाल भी हो सकता है, बांग्लादेश भी हो सकता है, पाकिस्तान भी हो सकता है, अमेरिका भी हो सकता है, कोई भी कंट्री हो सकता है, सिर्फ एक ऐसा स्पेसिफिक कंट्री नहीं है इंडिया के बाहर है। इसके बाद इसका बिजनेस भी हो सकता है। बिजनेस में तो बड़े सारे लोग बाग इंडिया के बाहर भी अपना बिजनेस करते हैं। तो एक व्यक्ति की कितनी इनकम सर, एक इनकम, दो इनकम, तीन इनकम, चार इनकम, पाँच। सर अदर सोर्स में क्या आएगा? अदर सोर्स में जो आप सोच रहे हो ना, सारे के सारे अदर इनकम आ जाता है। एफडी से इंटरेस्ट आ जाता है, आप अगर कोई गैम्बलिंग से इनकम कर रहा है वो आ जाता है, सट्टे से इनकम हो गया वो आ गया, कोई अदर इनकम अचानक से मिल गया, रोड पे जा रहा था एकदम से उसे सोना मिल गया, रोड पे पड़े हुए पैसे उसको मिल गए, ये सारा क्या है? ये कोई कमाया हुआ नहीं है, ये इसमें चला जाएगा। सरकार बोलती है मिला है बात है, लेकिन नहीं तो इसे हम नाम देंगे ब्लैक मनी के नाम से, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें इनकम का है। लेकिन सर ये जब किसी भी व्यक्ति का इनकम है तो इनकम कहाँ कहाँ से हो सकता है? या तो इंडिया, इंडिया के बाहर। अब एक बार हम ये समझ लेते हैं सर, इंडिया और इंडिया के बाहर। अदर सोर्स के नीचे मैं कुछ इनकम लिखने जा रहा हूं, इसको ध्यान रखिएगा। जैसे डिविडेंड इनकम, डिविडेंड इनकम जो कि आगे आएगा, गिफ्ट, आपको गिफ्ट मिला वो भी अदर सोर्स का पार्ट है। नंबर थ्री एग्रीकल्चर इनकम, मान लो वैसे होता नहीं है इसका, अलग ही एग्रीकल्चर इनकम की बात करें तो अलग ही सिस्टम चलता है इसका एग्रीकल्चर। तो ये कुछ स्पेसिफिक इनकम है जो कमा सकता है अदर सोर्स में। और क्या कमा सकता है? इंटरेस्ट, ठीक है ना सर। अभी तक क्या समझा है, बहुत सिंपल तरीके से समझिए, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि कोई व्यक्ति पाँच जगह से इनकम कमा सकता है। हमने पहले भी डिस्कस पाँच इनकम बता दी मैंने क्या क्या है। अदर सोर्स के कुछ ऐसे इनकम है, ये हम सीख क्या रहे हैं, एक व्यक्ति की टोटल इनकम निकाली जाए, चाहे वो इंडिया से कमा रहा है चाहे फॉरेन से। फॉरेन वाले इनकम को कितना छोड़ना चाहिए, इंडिया वाले इनकम को कितना रखना चाहिए, वो सीखेंगे। सर अब डेफिनेशन में हम आगे चलते हैं। तो मैं अगर इंडिया की बात करता हूं, अगर मैं इंडिया की बात करता हूं, अगर हम इंडिया, आपको पता है कुछ चीजों को आप समझना, देखिए हमारे पास दो सिचुएशन है, एक आपके सामने यूएसए, समझने की कोशिश करना, बस समझाना है मुझे ताकि आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ जाए, बस ये है। एक आपके सामने इंडिया है, इसके अंदर क्या क्या लिखा है इससे मतलब नहीं है हमें, ठीक है। आप इंडिया की अगर बात करते हैं सर, तो इंडिया के अंदर ये पूरा एरिया जितना भी देख पा रहे हैं आप, ये पूरा भारत है। अब ऐसा हो सकता है कि यहां पे कहीं भी किसी भी जगह आपकी क्या हो सकती है, फैक्ट्री, भारत के किसी कोने में फैक्ट्री। और भारत का मतलब मैंने क्या बताया था सर, भारत यहां से ट्वेल्व नॉटिकल माइल भी बताया था मैंने। कहीं भी कोई फैक्ट्री है, अगर आपने यहां पे कोई भी दुकान खोली है, चाहे यहां पे आपका के एफ सी खुला हो जो कि इंडियन कंपनी नहीं है, चाहे आपका रिलायंस लिमिटेड खुला हो जो कि इंडियन कंपनी है, अगर यहां से काम कर रहे हैं तो हम कहेंगे सर ये जो पैसा कमा रहे हो ना, वो पता है कहां से कमा रहे हो आप, हिंदुस्तान की जमीन से कमा रहे हो, इंडिया के लैंड से पैसा कमाया जा रहा है, सिंपल सी बात है।
इंडिया के लैंड से। गवर्नमेंट कहता है भैया तुम्हारा स्टेटस कुछ भी हो, हमारे भारत से अगर पैसा कमाओगे हम टैक्स लेंगे आपसे। तुम्हारा स्टेटस आर ओ आर है, एन ओ आर है, एन आर है, हमें नहीं मतलब, इसके ऊपर हम आपसे टैक्स वसूलेंगे। कहां पे? भारत में पैसा। भारत में कैसे? कोई भी कंपनी हो सकता है। मैंने एक केएफसी का एग्जांपल लिया, तो मींस केएफसी बाहर की कंपनी है, लेकिन बिजनेस कहां कर रहा है? इंडिया में, तो उसको नहीं छोड़ेंगे, उससे हम टैक्स लेंगे। दूसरी बात मैंने किसकी करी? रिलायंस लिमिटेड की, भारत में है, टैक्स लेंगे। अब भारत की जमीन का मतलब कोई भी लैंड कहीं भी, और ये देखिए कुछ इनकम तो ऐसे हैं, यहां पे आप सिंपल सा एक एग्जांपल देखिए, कुछ इनकम क्या है, ये क्या है, बॉम्बे ऑयल फील्ड ओएनजीसी का प्लांट है। ये देखिए भारत के कहां समंदर एरिया में तेल निकालने का काम कर रहा है। है ये भी किसका पार्ट? हमारा भारत का ही पार्ट है। तो सर यहां भी अगर आप पैसे कमा रहे हैं तो जमीन भारत का इस्तेमाल कर रहे हो या नहीं कर रहे? सर कर रहे हो, चाहे किसी भी पर्पस के लिए करो, आपका स्टेटस कुछ भी हो, आपसे टैक्स लिया जाएगा। पहले तो एक बात यह समझना है। ऐसे सेंटेंस को पता है क्या बोलते हैं? जब भारत से आप कमाते हैं ना तो टैक्स के लैंग्वेज में, लॉ के लैंग्वेज में बोलते हैं एक्रू एंड अराइज। एक वर्ड है accrue, A double C U, मैं अभी बता दूंगा सारे, एक्रू एंड अराइज मतलब वहीं पे इनकम भी गया और उसी जगह से कमाया गया हमारा इनकम। तो अगर भारत से आप इनकम कमाओगे, आप फटाफट से बताना, भारत से पैसा कमाओगे तो क्या आप उस टैक्स दोगे? अगर आप एनआर हो तो जी देना पड़ेगा, अगर आप आरओआर हो तो देना पड़ेगा, अगर आप एनओआर हो तब भी देना पड़ेगा। यानी भारत में जहां जमीन पे आपने पैसा कमाया बच नहीं सकते, आपको टैक्स देना पड़ेगा, पहली कंडीशन। दूसरा सर, दूसरा सिचुएशन क्या हो सकता है? कोई पर्सन यूएस में बैठा हुआ है और यूएस से पैसे कमा रहा है, कोई पर्सन यूएस में बैठा हुआ है और कहां से पैसे कमा रहा है? यूएस से पैसे कमा रहा है कोई व्यक्ति, लेकिन अगर वो यूएस से पैसे कमा रहा है मान लेते हैं, तो वो कभी ना कभी तो घूमने के लिए आएगा ना। मैं सिंपल सी बात करूं तो कोई व्यक्ति हो सकता है, कोई भी हो सकता है, मान लेते हैं इसको ले लेते हैं, ये यूएस में बैठा हुआ है और ये पैसे कमा रहा है, तो ये पैसे कमाएगा जब यूएस से, अब इंडिया घूमने के लिए आ सकता है, नहीं आ सकता? ये आ सकता है ना। अब ये इनकम कहां से कमाया गया? देखो यूएस का व्यक्ति है, कहां घूमने आ रहा है? इंडिया घूमने आ रहा है। अब ये फिर वापस यहां चले जा रहा है, तो ये इनकम कुछ डिफरेंट है। यहां पैसे कमाने नहीं आया, ये क्या करने आया यहां पे? घूमने के लिए आया।
और यहाँ से आके फिर वापस चले गया। अब इसका इनकम पे टैक्स देना नहीं देना वो देखना पड़ेगा। दूसरा कंडीशन ये हो सकता है सर, पहला कंडीशन मैंने क्या बताया, पहला कंडीशन ध्यान से सुनिएगा, अगर आप भारत की जमीन से, भारत में से पैसे कमाओगे तब आपको टैक्स देना ही पड़ेगा। कुछ ऐसे सेंटेंसेस है जो आपको कंफ्यूज कर सकता है। इंटरेस्ट ये है, ये व्यक्ति कहाँ बैठा है सर, यूएस में, ये व्यक्ति यूएस में बैठा है और इसने क्या करा, यहाँ पे एफडी करा दिया, एसबीआई में क्या करा इसने, एफडी करा दिया, अब ब्याज मिलेगा। अब इसको यहाँ से ब्याज, ये इंडिया आता ही नहीं कभी सर, यहाँ से इसको सिर्फ क्या मिल रहा है, ब्याज मिल रहा है। हो सकता है ऐसा पॉसिबल, हो सकता है। अब बताओ ये इनकम कहाँ से कमा रहा है, इंडिया से इनकम कमा रहा है, ठीक है। इसको, इसका स्टेटस अगर मैं बोलूं एनआर तब भी टैक्स देगा, अगर इसका स्टेटस बोलूं आर ओ आर सर तब भी टैक्स देगा, स्टेटस बोलूं एन ओ आर तब भी, यानी कहाँ से पैसा कमा लिया इसने, भारत से। अब इसने मान लेते हैं सिटी बैंक, यूएस का बैंक है, सिटी बैंक की बात करते हैं, यहाँ पे एफडी करा रखा है और यहाँ से एफडी कराने के बाद इसे इंटरेस्ट मिल रहा है और रह भी यूएसए में रहा है। ऐसे सिचुएशन में अगर वो इंडिया के अंदर एनआर है तो क्यों देगा टैक्स भाई, रह रहा है वहाँ है, वहीं पे एफडी पे इंटरेस्ट कमा रहा है, तो इंडियन गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है कि तुमसे टैक्स ले ले। अगर इसका स्टेटस एनओआर है तो यानी ये बिल्कुल इंडिया में तो नहीं रह रहा, कभी आ रहा है और कभी जा रहा है। लेकिन अगर इसका स्टेटस आरओआर है तो भैया ये इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा ट्रेवल कर रहा है, इंडिया से बहुत ज्यादा इसका ताल्लुकात है, तब भैया आप वहीं से इनकम कमा रहे हो, तब भी आपके जेब में जा रहे हो, तब भी टैक्स देना पड़ेगा। समझना बात को। अगर कोई व्यक्ति बाहर ही रहता है, बाहर ही पैसा कमा रहा है, मतलब फैक्ट्री भी कहाँ लगी है बाहर, आ, एक बात तो था फैक्ट्री इंडिया में लगी है, वहाँ से पैसा कमा रहा है, तब तो बच ही नहीं सकता ये। दूसरी बात क्या करा, बाहर रह रहा है, बाहर ही कमा रहा है, समझ रहे हो बात को, बाहर रह रहा है और बाहर ही कमा रहा है पैसा, लेकिन अगर इसका स्टेटस क्या बन जाए आर ओ आर, तब ये टैक्स से नहीं बच सकता, बाकी दो केस में टैक्स से बच जाएगा। दो कंडीशन बताएँ, याद रखना, पहला भारत से पैसे कमाओगे तो नहीं बच सकते, दूसरा बाहर ही बाहर सारा काम हो रहा है लेकिन आपका स्टेटस क्या हो गया आर ओ आर, तब आपको टैक्स देना होगा, बाकी दोनों कंडीशन में नहीं देना होगा। एक ये हो सकता है कि हमने क्या करा, यूएसए के अंदर, मान लेते हैं यूएसए के अंदर हमने यूएसए के अंदर एक फैक्ट्री लगा दी, यूएसए के अंदर मैंने एक फैक्ट्री लगा दिया सपोज करो, और फैक्ट्री की बात छोड़ो, यूएसए के अंदर एसबीआई होगा या नहीं होगा? हाँ या ना में जवाब दीजिए। बहुत बच्चों को पता होगा, बहुतों को नहीं भी पता होगा। यूएसए में बताइए एसबीआई होगा या नहीं होगा? होगा, बिल्कुल। हर एक कंट्री में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ब्रांच है, हर एक कंट्री में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ब्रांच है। अब इस यूएसए में जो एसबीआई है उसको कंट्रोल कहां से किया जा रहा है? कोई ना कोई बोल रहा होगा भाई ब्याज रेट इतना लो, ऐसे करो, कंट्रोल कहां से है? तो ऐसे सिचुएशन में जब हमारा कोई बाहर कंट्री होता है ना और हम इंडिया से ही उसको देख रेख कर रहे हैं, तो ऐसे को बोला जाता है business setup outside India. Business setup कहां है? But control from India. एक तो ये सिचुएशन आता है। अगर ऐसा हुआ ना business setup outside India control from, तब दो को टैक्स देना पड़ता है। सर मैं भी सारी बातें बताऊंगा। ऐसे सिचुएशन में दो लोगों को टैक्स देना है। अभी मैं रफली बता रहा हूं, मैं अभी दिखाऊंगा भी और समझाऊंगा, बहुत प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। आरओआर को टैक्स देना है, एनओआर को टैक्स देना है, बाकी एनआर बच जाएगा। कंडीशन मैं तो आपको सिर्फ समझाना चाहता हूं, जो सेंटेंस लिखा हुआ अभी मैं दिखाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। क्या मैंने बताया मेरा बिजनेस बाहर है लेकिन मैं कंट्रोल कहां से कर रहा हूं? इंडिया से। सेटअप एंड क्या कहा है मैंने? Setup outside India but control from. अब दूसरा देखो, ऐसा भी पॉसिबल है सर, ऐसा भी पॉसिबल है कि आपका बिजनेस केएफसी, केएफसी इंडिया में है और इसका ऑनर मान लेते हैं यूएसए में बैठा है, सारे फैसले यूएसए से लिए जा रहे हैं इस केएफसी के लिए। अब देखो बिजनेस सेटअप कहां है, कंट्रोल कहां से हो रहा है। अब आप दिमाग लगाना किस किस के लिए टैक्सेबल होगा ये, क्योंकि जो पहला कंडीशन बोला वही लग रहा है ना, ये तो बोलने का तरीका अलग है। क्वेश्चन कई बार बोलेगा setup outside India control, control from India, एक वर्ड ये हो गया। एक होगा setup in India control outside India. अगर सेटअप सर इंडिया के अंदर हो गया तो जमीन भारत का इस्तेमाल हो गया, और जैसे ही भारत का जमीन इस्तेमाल हो गया हर किसी को टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, फिर से देखिए कंडीशन, कंडीशन नंबर वन, अगर आप भारत की जमीन से पैसे कमाओगे, इंडिया से पैसे कमाओगे तो टैक्स देना ही देना है, आपका स्टेटस मैटर नहीं करता। कंडीशन नंबर टू, अगर आप भारत के बाहर हो, सब कुछ बाहर ही कर रहे हो, तो अगर आप आर ओ आर बनते हो तो टैक्स देना पड़ेगा, अदरवाइज आप बच जाओगे। कंडीशन नंबर थ्री, अगर आप मान लो कि बाहर ही आपका सेटअप बाहर है, कंट्रोल इंडिया से, दो को टैक्स देना होगा, पहले दो कौन से, आर ओ आर और एन ओ आर। अगर हमारा सेटअप इंडिया में है लेकिन कंट्रोल बाहर से हो रहा है तो तीनों को ही टैक्स देना पड़ेगा। अब सर एक बात होती है रिसीव और एक बात होता है रेमिटेंस, दोनों में फर्क है, ध्यान देना। रिसीव का मतलब क्या होता है, कई बार पैसा डायरेक्टली आपके पास रिसीव हो जाता है। जैसे मान लो आप यहां पे जॉब कर रहे हो, ठीक है ना, ध्यान देना। आप यहाँ पे जॉब कर रहे हो और जॉब करने के बाद आपने यहाँ पे सैलरी रिसीव किया पहले जहाँ से जॉब करते हो। जैसे ही आपने सैलरी रिसीव किया और सैलरी आपने अपने पेरेंट्स को इंडिया में भेज दिया, ऐसा हो सकता है ना, आप बाहर गए, दुबई गए मान लो जॉब करने के लिए, वहाँ जॉब किया, वहाँ कंपनी से आपको क्या मिला, पैसा, और पैसा कहाँ आ गया, इंडिया में। तो जब आपका एक मीडियोकर बीच में आ जाए और इंडिया में पैसे आए तो इसको रिसीव को रेमिटेंस वर्ड बोलते हैं हम। आपकी फीस है, आप फीस लेके आए, मुझे फीस दोगे, आप कभी जॉब नहीं कर रहे, तो पहले पैसा आपने अपने पेरेंट्स से रिसीव किया, फिर वो पैसा आप मुझे दे रहे हो लाके फीस के, तो ये रेमिटेंस में काउंट होगा, रिसीव में काउंट। यानी अगर फर्स्टली, फर्स्टली पैसा जो रिसीव करेगा इसका मतलब रिसीव है, बाकी का क्या होता है, रेमिटेंस। मान लो एक व्यक्ति है, मान लेते हैं हम एक व्यक्ति है और वो व्यक्ति जॉब यूएसए में करता है, लेकिन वो आ गया डायरेक्टली इंडिया के अंदर घूमने के लिए, सैलरी का टाइम था नहीं, सोचा इंडिया में आएँगे इंडिया, और जॉब जहाँ कर रहा था, मान लेते हैं कि वो जॉब कर रहा है माइक्रोसॉफ्ट में, माइक्रोसॉफ्ट ने डायरेक्टली उससे इंडियन बैंक के अंदर पैसा भेज दिया, इसका बैंक इंडिया में भी था, इंडिया में भेज दिया, तो अब बोलेंगे ये पैसा इंडिया में रिसीव हुआ है। क्या बोलेंगे इसको, इंडिया में रिसीव हुआ है। आ, बच्चों का क्या है, यस रिडक्शन होता है। एल ई जी, कॉस्की ने क्या बोला, L E G, L E G समझ में नहीं आया कॉस्की क्या बोल रहे हो। अभी मैं सभी का कमेंट देखूँगा, एक बार कॉन्सेप्ट बता दूँ बस, थोड़ा सा बस खत्म ही होने वाला है ये, अभी बताते हैं जो आप पूछ रहे हो, सारी बातों का डिस्कस करेंगे और बताने दीजिए। पहले सबसे पहले रिसीव और रेमिटेंस में फर्क समझिएगा। इन माइक्रोसॉफ्ट में जॉब कर रहा था, इंडिया घूमने के लिए आया, उसने बोला सर माइक्रोसॉफ्ट आप मेरे बैंक अकाउंट में पैसा भेजिए, और बैंक अकाउंट उसने कहाँ का भेज दिया, एसबीआई का, तो पैसा बाहर से आ रहा है इंडिया के अंदर, तो इस पार्ट को बोलेंगे रिसीव। अब दूसरा कंडीशन ये हो सकता है सर ये जॉब तो यूएसए में कर रहा है इस, और ये घूमने के लिए इंडिया आ गया, इसने अपने फ्रेंड को बोला फ्रेंड एक काम कर मेरे पैसे ऑफिस से ले ले और मुझे भेज दे, इसको रिसीव नहीं बोलेंगे, इसको रेमिटेंस बोलेंगे। दो वर्ड है रिसीव और रेमिटेंस। कंडीशन कहता है अगर इंडिया में आपने पैसे रिसीव किए ना तो आपका स्टेटस व्हाटएवर कुछ भी हो आपको टैक्स देना पड़ेगा। दो कंडीशन ऐसे है जिसमें आपको टैक्स दे देना है, आपका स्टेटस मैटर नहीं करता। एक तो इंडिया की जमीन से पैसा कमाओगे तो आपको टैक्स देना, अगर इंडिया में पैसा रिसीव करोगे तो आपको टैक्स देना, आपका स्टेटस क्या है मैटर नहीं करता। दो चीजें ध्यान रखना, मैं सारी चीजें अभी लिखवाऊँगा मैं।
कंडीशन मैं फिर से बोल रहा हूं, number one condition sir, condition आप भारत की जमीन से पैसे कमाओगे तो तो आपको टैक्स देना होगा, आपका स्टेटस कुछ हो। भारत में आप पैसे को रिसीव करोगे तो आपका स्टेटस कुछ भी हो, आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप कंट्रोल आउटसाइड इंडिया से है लेकिन सेटअप इंडिया के अंदर है तो बात तो वही हो गया, भारत से ही पैसे कमाए जा रहे हैं तो तीनों को ही टैक्स देना पड़ेगा। कंट्रोल आपका इंडिया से है, सेटअप इंडिया के बाहर से है तो दो लोगों को टैक्स देना। अभी याद नहीं हो रहा कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद अगर आप बाहर ही हो और बाहर ही पैसे कमा रहे हो, तो अगर आप आर ओ आर बनते हो तो आपको टैक्स देना पड़ सकता है। तो कुछ एक कंडीशन हमने देखा कि कब आपको टैक्स देना पड़ सकता है और कब आपको टैक्स नहीं देना पड़ सकता है। कुछ एक मैं क्वेश्चन पूछूँगा, उस क्वेश्चन का सिंपल सिंपल जवाब देना है। हाँ, तो रेमिटेंस के थ्रू आएगा तो आर ओ आर को पैसा देना है, बाकी को नहीं देना, ठीक है ना। मैं वो सारी चीजें मैंने प्रॉपर तरीके से आ, लिखा हुआ है, उसका मत करो। कुछ मैं छोटे छोटे क्वेश्चन पूछूँगा और एक क्वेश्चन है कि अगर कंट्री, हाँ एक डबल क्वेश्चन पूछना है सर, अगर कोई यहाँ की कंपनी को टैक्स दे दे, यहाँ फैक्ट्री था, यहाँ के कंट्री को टैक्स दे दे और वो भारत में पैसे रिसीव कर ले और भारत को भी टैक्स देना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, इसे बोलते हैं double taxation, international taxation. India government का और यूएस गवर्नमेंट का अगर आपस में ट्रीटी है, ट्रीटी का मतलब आपस में समझौता है। इंडिया गवर्नमेंट बोलती है अगर आप कोई व्यक्ति वहाँ पे और वहीं पे कमा रहा है, वहीं पे अगर उसने टैक्स भर दिया तो इंडिया में उसे टैक्स नहीं देना, बच जाएगा। इंडियन गवर्नमेंट इस तरीके से कहती है। सेम यूएस गवर्नमेंट नहीं बोला ठीक है भाई ऐसा है तो कोई व्यक्ति अगर इंडिया से मेरे पास आता है या इंडिया से पैसे कमा रहा है, अगर वहाँ के सरकार आपने उससे टैक्स वसूल लिया तो हम उससे नहीं लेंगे। अगर ऐसा हुआ कि वो यहाँ भी टैक्स दे यहाँ भी टैक्स दे तो इसके तरीके से उसके ऊपर कितने टैक्स का बर्डन आ जाएगा, डबल टैक्स। वो इंटरनेशनल टैक्सेशन का बात है, हमारे सिलेबस का बिल्कुल भी पार्ट नहीं। तो अभी जो समझ रहे हैं वो चीजें देखना है। मैं कुछ क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे जवाब देना। यूएस से पैसा कमाया गया पचास हजार और इंडिया में रिसीव हो गया पच्चीस हजार। ध्यान देना, मैं चलो दूसरे पेज पे चलते हैं। यूएसए से अर्निंग है पचास हजार रुपए और इंडिया में, इंडिया में आपने रिसीव करें सिर्फ पच्चीस हजार। अब मैं आपका स्टेटस बताता हूं।
लीजिए पच्चीस हजार। अगर आपका स्टेटस आर ओ आर है, अगर स्टेटस एन ओ आर है, अगर स्टेटस एन आर है तो क्या? पहला क्वेश्चन दे रहा हूं तो मैं करूंगा इसको। देखिए इंडिया में रिसीव हो गया ये, तो रिसीव के केस में तो बच ही नहीं सकता। अगर इसका स्टेटस ये है तब भी इसको देना पड़ेगा, ये स्टेटस है तब भी देना पड़ेगा, ये स्टेटस है तब भी देना पड़ेगा। बाकी पच्चीस हजार तो नहीं रिसीव हुए ना, तो इसका मतलब अगर बाकी के पच्चीस हजार इंडिया के अंदर रिसीव नहीं हुए तो ऐसे सिचुएशन में अगर ये रिसीव नहीं होता, अगर आपका स्टेटस आर ओ आर बनता है तो आपको देना पड़ेगा, बाकी इन कंडीशन में नहीं देना पड़ेगा। यानी अगर आपका स्टेटस आर ओ आर है तो आपके ऊपर टैक्सेबल कितना लग जाएगा सर? पूरे पचास हजार। अगर आपका स्टेटस एन ओ आर है तो आपका टैक्स लगेगा जितना पार्ट रिसीव हुआ है। अगर आपका स्टेटस एन आर है तो कितना टैक्स होगा हमारा? सिर्फ सिर्फ पच्चीस हजार। ठीक है, अब मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, आप बताइएगा मुझे। आप यूएसए में हो और यहां इंडिया, आपने क्या करा, इंडिया में एक फैक्ट्री लगाया, इंडिया में एक फैक्ट्री लगाया, पच्चीस हजार रुपए यहां से कमाए, इंडिया में फैक्ट्री लगाया, पच्चीस हजार कमाए, लेकिन आप परमानेंटली रहते हो यूएस के अंदर। आप कहां रहते हो सर? यूएस के अंदर रहते हो, और आप यहां से कंट्रोल कर रहे हो, यूएस से कंट्रोल कर रहे हो। अब आप बताइए क्या R O R, N O R और एन आर किसको टैक्स देना होगा? जो बच्चे लाइव में वो भी जवाब दें। किसको देना पड़ेगा? तीनों को टैक्स देना पड़ेगा। इसको भी टैक्स देना होगा सर, इसको भी टैक्स देना होगा और इसको भी टैक्स देना होगा।